नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों उम्मीद है कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं जिस टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूं वो है भारत का Patana शहर। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों Patana प्राचीन भारत के मगध साम्राज्य की राजधानी, जो पहले पाटलिपुत्र के नाम से जाना जाता था। Patna Bihar राज्य का सबसे बड़ा शहर है, जो कि आज अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट के कारण पूरी दुनिया में जाना जाता है। Patna शहर का एजुकेशन सिस्टम बहुत बेहतर है और इस शहर का एजुकेशन सिस्टम बेहतर होने के कारण इस शहर का लिटरेसी रेट अस्सी दशमलव तीन परसेंट है। वैसे पर दोस्तों बिहार या Patana को नाम लेते ही लोगों के मन में एक अलग ही विचार उत्पन्न हो जाता है। मेरा मानना है कि ऐसा विचार बिल्कुल भी उत्पन्न नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों Patana में लोग बहुत मेहनती, परिश्रमी और एजुकेटेड होते हैं। Patana एजुकेशन के मामले में आज भी और पहले भी बहुत आगे था, जिसका हम कंपेयर किसी भी शहर से नहीं कर सकते हैं। दोस्तों दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार Patana की जनसंख्या सत्रह लाख से भी अधिक थी, लेकिन बताया अब जाता है कि इसकी जनसंख्या बीस लाख से भी अधिक हो चुकी है। दोस्तों अगर आप भी कभी बिहार घूमने जाते हैं तो एक बार Patana शहर को अच्छे से ज़रूर घूमना, क्योंकि यहाँ घूमने की बहुत सारे जगह मौजूद है। उनमें से कुछ प्रमुख जगहों का मैं नाम बता देता हूँ, जैसे कि Patana गोलघर, गांधी संग्रहालय museum, Patna museum, Patna zoo, Mahavir temple जैसी ढेर सारी तमाम जगह वहाँ पर मौजूद है, जिनको देखने के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलने वाला है। तो दोस्तों Patana शहर के बारे में आपकी क्या सोच है, ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों लास्ट में आपसे एक बात और है कि हमारी वीडियो को बहुत सारे लोग देखते हैं, प्यार देते हैं, वीडियो को पूरा वॉच करते हैं, फिर भी लास्ट में वो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आपके सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाएगा, बल्कि मुझे बहुत ही मोटिवेशन और बहुत ही लाभ मिलेगा, तो प्लीज़ कर दो ना। तो दोस्तों चलता हूँ, फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।